दोस्तो आज हम लोग नभी क्लास के मथेमेटिक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमेंसे नमबर सिस्टम भी फ़न चेप्टर है, पहला चेप्टर है, जिसका हिंदी होता है संख्या पद्ध्धती, हम लोग जानेंगे आज कि संख्या पद्धती क्या है, कौन से संख्या आते है इसके बारे हम लोग से जानने वाले दोस्तों अ यह हाथ है, इसमें 5 उ Size है । तो हमुह depreciate करते हैं एक दू तीन चार पाँच ना कि हम 0 से start करते है, तो गिंति की संक्या को क्या बोले हैं, गिंति की संक्या को प्राकृतिक संक्या कहा जाता है, नेचुरल नंबर कहा जाता है, समझ गए दोस्तों अगला मेरा point है whole number यानि कि पूर्न संक्या whole number सुनने में ही लग रहा है पूर्न संक्या पूरा पूरा संक्या whole number क्या होता है जो zero से सुरू हो और infinity तक यानि अनन्त तक जाए उसी को whole number करते है जो सुनने से सुरू हो करके अनन्त तक जाए उसी को क्या करते है whole number करते है जीरो वान टू थिरी अनन्त तक जाएंगे उसी को क्या करता है पूर्न संक्या अब एक को सनाता है कि सभी natural number whole number है जी हां क्योंकि यह एक से start होता है और यह zero से जीरो से लेकर कर अनन्त तक या एक से लेकर अनन्त तक तो सभी प्राकृतिक संक्या पूर्न संक्या होते है लेकिन सभी पूर्न संक्या प्राकृतिक संक्या नहीं होता है तो इसको ध्यान में रखेगा चलिए अगला point है मेरा समसंख्या यानि कि इभेन नंबर अब इभेन नंबर किसे कहेंगे तो जानेंगे वैसी संख्या वैसी संख्या जिसमें दो से भाग देने पर सेस्फल जीरो या दो से भाग देने पर पूरी पूरे विभाजित हो जाए तो उसे क्या कहेंगे उसे कहेंगे समसंख्या उसी को क्या कहेंगे समसंख्या कहते है जो दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाए एक्जामपल में देख लेते हैं दो चार छे सोरी यह चार है छे, आठ ऐसे करके हम लोग लेंगे जो दो से पूरी पूरी विभाजित हो जाए उसे क्या कहेंगे समसंख्या कहेंगे अगला point है मेरा विसमसंख्या समसंख्या का जश्ट अब वो जीठ है विसमसंख्या और नंबर वैसी संख्या जो दो से पूरी पूरी विभाजित इतना हो, उसी को क्या कहेंगे, विशम संख्या कहेंगे, उसी को और नंबर कहेंगे, जैसे देखते हैं, एक्जामपल में, वन हो गया, थिरी हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, जब इससे हम दो से भाग देंगे तो इसमें सेस्फल कुछ न कुछ बच जाएगा पूरी पूरी भाग नहीं लगेगा तो इसी को क्या कहेंगे और नंबर विशम संख्या जुए अगला पॉएंट देखते हैं दुस्त अगला पॉएंट जलने जाएगे एक थोटा सा मोटिवाशनल खिएट है क्या हुआ जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक चोड़ेंगे नहीं दूस्तो हम लोग को महनस से पढ़ना है और इस थानना रहां कि जब तक आउन कर दे हैं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेस्टन आप तक पौश सके तो चलिए अगला पॉएंट पे हम लोग बात करते हैं तो दोस्तों हमारा जो अगला अगला पॉएंट है वो है प्राइम नंबर अभाज संख्या यह महतपुर्ण है काफी एक्जाम में इ संख्या जो एक से और अपने रिवाजफित हो और उख स्थिवी वाजफित हो रहा हो और एक स्थिवी वाजफित हो रहा है इसका मतलब यह प्रायम नंबर है जिब्कि एक प्राइम नंबर नहीं है reyfnает करना का हम आज से यह वाला just एक ही गुनान खंड है इसलिए यह प्राइम नंबर नहीं है इंगे रामपल में देखते हैं 2 दो का जा गुनान खंड करते है एक से भी विवाजित हो रहा है और यह खुद से अपने से तो इसका मतलब क्या हुआ दो गुनान खंड हो दो से अधिक भी ना ओ और दो से कम भी हो रहा है तो ऐसे मालक से लिए नौ देखते है नौ का कितना गुणन खंड है देखते एक से भी गुणन खंड है तीन से भी गुणन खंड है नौ से गुणन खंड है जब कि हम बोले है कि दो गुणन खंड हो केवल और केवल दो गुणन खंड हो ना ही दो से अधीक हो ना ही टू थिरी फाइव सेवाणी से खरके अगर पूच्चा एता है फर्श्ट प्राइम नंबर फर्ष्ट प्राइम नंबर तो वहाँ पे एंसे देना है वह है अभाज संक्या यह है भाज संक्या तो उसका भाज संक्या का केवल और केवल दो गुनन खंड हो रहा था और भाज संक्या का हो रहा है नाइन देखते है वन से वाज़ेत हो रहा है थिरी से नौ से इसका दो से अधी कुछ गुरन खंड है तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे भाज संख्या इजम्पल में इसका भी ले लेते हैं प्रमें संख्या यह क्या हुआ भाज संख्या मिया एक ना ना ही अबर्च वभाज संक्या यह मैं अबर्च इसकत्री में अध gedacht संख्या अंग्ला यह वरीक्डस है परिमे संख्या परिमे संख्या किसको कहेंगे वैसी संख्या जिसे हम P बटे Q के रूप में लिख सकते है उसे हम परिमे संख्या कहते है और Q बटे Q P बटे Q के रूप में तो लिख सकते है लेकिन Q बटे Q के रूप में तो लिख सकते हैं यह क्या है मेरा टाइम नंबर है क्योंकि क्यू ब्रावर यहां पर जीरो मेरा नहीं है यहां भी क्यू ब्रावर क्या है जीरो मेरा नहीं है यह क्यू ब्रावर फोर है यहां क्यू ब्रावर जीरो है Q ब्रावर 2 है इसलिए है मेरा परिमे संख्या है वह इसी संख्या जिसे हम P ब्रावर 2 की रूप में लिख सकते है और Q ब्रावर 0 नहीं हो उसे हम क्या बोलते हैं परिमे संख्या अब अगला पॉइंट वो है मेरा और परिमे संख्या वह इसी संख्या जिससे पी बट्टे क्यू की रूप में नहीं लिख सकते हैं उसे हम बोलते हैं और परिमे संख्या जिसे पाय क्या है पाय मेरा है और परिमे संख्या अब आप लोग बोलेंगे कि इसका तो माइं बाइस बट्टे साथ होता है यह तो परिमे होना चाहिए क्य हम लोग का बैस्पटे साथ लेके हम लोग mathematics में यूज करते हैं जब कि यह क्या है और फरी में संक्या है तो आज का class यहीं तक रखते हैं अगला topic हम लोग अगले वीडियो में बात करेंगे दोस्तों कैसा लगा वीडियो है यह मेरा आप लोग जरूर कमेंट में बताईएगा जहां पर हम गलती कर रहे हैं उसको भी बताईएगा ताके अगले वीडियो में हम उसको सुदार कर सके और दोस्तों एक खुसक्रम्णी है एक 11-12 वाले इस्टूडेंट के लिए कि एक है एक चैनल है औरो 2.0 यह बेस चैनल है 11-12 के लिए इस पर एफी chemistry पढ़ा रहे है वो मेरा दोस्त ही है काफी अच्छे पढ़ाते है औरो 2.0 पे chemistry स्टार्ट हुआ है न्यू बैच अगारवी का तो आप लोग चैनल पे जाके पढ़ सकते हैं और तेले दोस्तों यही तक हम अपना वीडियो रखते हैं